Assalamualaikum dear students, last time हमने numerical number 3.3 discuss किया था, आज हम numerical number 3.5 करते हैं, जो numerical number 3.4 है वो आपने खुद से practice करनी है, अब numerical number 3.5 में हम से क्या कहा जा रहा है, अब body is starting from rest, आपके पास कोई भी एक car है, वो car जो है, start होती है कहां से, rest से, कोई भी body, बेटे जब start होगी rest से, उसकी initial velocity कितनी लेनी हमने, 0 meter per second, तो हमें यहां तक के जो बात समझ में आई, कि our body is starting from rest, यहां तक हमने इसको लिख दिया data के अंदर, V i is equal to 0 meter per second, acquires a velocity of 10 meter per second in 5 seconds, यानि जब 5 second गुजरते हैं, तो वो गाड़ी जो 0 velocity से, यानि rest से start होई थी, 5 second के बाद उसकी velocity कितनी हो जाती है, 10 meter per second, तो दो velocities हो गई, पहली वाली को v i कह दिया, बाद वाली को में क्या कहूंगा बेटे, v f, और वो कितनी हो गई है, 10 meter per second, कितने time में यह सब हुआ है, velocity change कितने time में हो यह, 5 second में, तो बेटे t किसके बराबर आजाएगा, t बराबर आजाएगा, 5 second के बराबर, मालुम क करना है, हमें calculate करना है, क्या चीज, दो चीज़े calculate करनी है, part A में जो चीज़े हमें calculate करने का कहा गया है, वो क्या कहा गया है, बेटा, part A में कहा गया है, कि acceleration find out करें, बेटा, acceleration, symbol क्या होता है, A is equal to question mark, दूसरा part B में हम से क्या कहा गया है, आपने क्या find out करना है, the distance covered by a body, distance को हम किसे show करते हैं डिस्टेंस को हम show करते हैं S से और वो हमने find out करना है तो बैटे अगर मैं थोड़ा सा acceleration को देखूं तो acceleration है जब acceleration है तो मैं distance formula use नहीं कर सकता S is equal to V multiply T मुझे क्या मालूम करना acceleration यानि distance formula उस जगा पर use करेंगे जहां पर velocity constant है तो इसके लिए मैं distance formula use नहीं करूंगा क्योंकि दो velocities है अब पहले मैं acceleration find out करना है मैं किस equation of motion से acceleration find out कर सकता हूं मैं first equation of motion से acceleration find out कर सकता हूं क्योंकि first equation of motion क्या है VF बराबरे V I plus 80 मुझे बाकि सब कुछ given है मैं A find out कर लूँगा लेकिन मुझे A find out करना है तो मैं acceleration के formula से भी तो find out कर सकता हूं तो आप की मर्जी है आप first equation of motion लगाए यह acceleration का formula लगाए तो हम क्या करते हैं acceleration मालूम करना acceleration के formula से ज़्यादा आसानी से solve होगा तो मैंने क्या किया मैंने यहां पर लिए किया using formula of acceleration acceleration का आप formula यूस करो और वह क्या होता है यह बराबर होता है del v change in velocity change in velocity का मतलब क्या है Vf minus V i upon t बाटे आ बराबर हो जाएगा Vf हमें कितनी दी गई है 10 के बराबर दी गई है तो Vf की जगापर हम क्या put कर देंगे 10 minus V i हमें कितनी दी गई है 0 के बराबर time हमें कितना दिया गया है time हमें दिया गया है 5 second तो बेटे ए बराबर हो जाएगा 10 minus 0 it will remain 10 divided by 5 तो acceleration कितना आ जाएगा हमारे पास 5152 तो बेटे 2 meter per second square because acceleration का unit क्या होता है 2 meter per second square यह हम से find करने का कहा गया था हम इसे box pack कर देंगे ताकि examiner को आसानी हो answer find out करने में अब हमें distance use करना है distance use करने के लिए मैं देखता हूँ मैं कौन सी equation of motion लगा सकता हूँ second देखते है s बराबर है v i t plus half a t square s मालूम करना है v i पता है क्या yes जानता हूँ t मालूम है 5 है half constant number a मालूम है हमें हमने अभी find out कर लिया और हमें t भी मालूम है तो second equation of motion यूज़ करके मैं क्या निकाल लूँगा s निकाल लूँगा and what is second equation of motion s बराबर है v i t plus 1 by 2 a t का square बेटे s बराबर हो जाएगा in place of v i there will be 0 in place of t there will be 5 plus half in place of a कितना आ जाएगा बेटे अभी अभी find out किया 2 in place of t there will be 5 and t का square है तो t square हो गया बेटे next step में s किसके बराबर हो जाएगा s बराबर हो जाएगा 0 into 5 it will be 0 plus बेटा 2 और 2 cancel हो जाएगे यह साड़ी एगा पर क्या जाएगा बेटा 1 into 5 का square बेटे 25 so s is equal to 25 meter क्योंके 25 into 125 plus 0 it will remain 25 तो हमारे पास यह दोनों चीज़ आगे जो हमें find out करें का कहा गया था हमें acceleration find out करें का कहा गया है और distance find out करें का कहा गया है अल्ला हाफिज